देश की राजनानी दिल्ली में आधी रात को दो गुटों में हुई लडाई का एक वीडियो शोषल मीडिया वर तेजी से वाईराल हो रहा है इसे लेकर दावा किया जा रहा है कि वीडियो में जिस सच्छ के पिटाई हो रही है वो कोई और नहीं बलकि वोलिवुड के सुपरस्टार अजय देवगन है शोशल वीडिया यूजर्स का कहना है कि जिस वक्त ये घटना हुई अजे देवगन नशे की हालत हो थे उनका कार पार्फी में नेकर छगड़ा हो गया जिसके बाद लोगों ने मिलकर उनके साथ मार्वीट शुरू गई आला कि वीडियो में उतना साफ नहीं है और किसी का च जिसमें पिटाई हो रही है जिस शक्स की वो अजे देवगन है एक यूजर्स ने अपने इस पूरी गटना का वीडियो शोशल मीडिया पर वायरल किया और दावा किया कि जिसमें शफेश शड पहने एक शक्स की पिटाई होचे देखा जा सकता है वीडियो पोस्ट करते जिसे लेकर दावा किया जा रहा है कि ये अजे देवगन है अब ज्यादा तर सोशल मीडिया यूजर्स इस वीडियो को अजे देवगन की पिटाई किसान आंदोलन में किसानों के समर्थन में लेकर करना है कि किसानों के समर्थन में अजे देवगन की पिटाई करना बताया जा रहा है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अजय देवगन ने भी किसानों के विरोध में या सरकारी पक्ष में ट्विट किया था और सरकार की वावाई हासिल की थी जैसे की अक्षे कुमार ने की बस उसी के मतने नजर अब यूजर्स सोशल मीडिया पर बड़े मज़े ले रहे और लिगी रहें कि पहले नेता पिटे और अभी नेता पिट रहे हैं खूब करो किसानों के विरोध में ट्विट अब अगर इस वीडियो की सच्चाई के बारे में बात करे तो आना कि इस वीडियो की जो पर्ताल की उस पर्ताल में ये पता चलता है कि ये वीडियो राजधानी दिल्ली का तो है क्योंकि राजदानी दिल्ली इस्तित इंद्रा गादी अंतरास्टिय एरपोर्ट के पास बने एरो सिटी का है जहां बीती रात पार्किंग को लेकर दो गुतों के बीच लडाई शुरू हो गई थी देखते ही देखते ये लडाई इतनी बढ़ गई कि इसमें कई लोग शामिल हो गए और दो गुड बन गए और एक शक्स को पकड़ कर पीटना शुरू कर दिया जिस सक्स को पीटना शुरू कर दिया वो अगर वीडियो में देखें तो वो नशे की हलत में बताया जा रहा है इस लडाई का वीडियो में नजर आ रहा है जो शक्स है वो नशे की हलत में देखा जा सकता है उसका चेरा साफ तोर पर नजर नहीं आ रहा है लेकिन साफ तोर पर ये भी नहीं कहा जा सकता कि जिसको पीटा जा रहा है वो अजय देवगन नहीं है वेसे जहां तक हमने बर्ताल में पाया कि वो शक्स अजय देवगन जैसा दिखता है लेकिन अजय देवगन नहीं है गटना के बाद पुलिस ये भी जानकार याई करते रहिए और हमारे साथ बने रहिए धन्यवाद जय हिन जय भारत अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सीविसी न्यूज वायर का चैनल सब्सक्राइब करिए पास में देख रहे हैं बैल आइकन को भी दबाईए ताकि जब भी हम आपके लिए कोई खबर कोई जानकारी लेकर आएं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो सीविसी वायर का पेज लाइक करिए अगर आप इंस्टेग्राम पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं